नमस्कार दोस्तो आपके जीवन में समस्याएं आती रहती हैं और सुब और दुख दोनों ही एक सिक्के के ही पहलू हैं लेकिन कभी भी अगर कोई भी समस्याएं आएं लेकिन कभी भी ऐसा ना करें कि आपका सही रास्ता छोड़ें क्योंकि देखा जाता है कि आपके जीवन में समस्याएं आती जाती रहती हैं लेकिन सही रास्ता छोड़ने पर कभी भी वह परिशान या कम नहीं होती हैं लेकिन क पुर्ण करना ही होता है और फिर उसके बाद उसके बच्चे और यह प्रक्रिया चलते ही रह भी है और यह प्रक्रिया चलते चलते वह अपनी जीवन की सारी चीजों पोस्ट सुख सुविदा के साथ लेना शुरू कर देता है लेकिन कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि जीवन में कुछ ऐसी घटना होने की वज़ा से आप सही रास्ता छोड़ कर गलत रास्ता चुर लेते हैं यदि आपके जीवन में भी कुछ ऐसी ही परिशानियां हो जाती है तो आप कभी भी ऐसा ना करें क्योंकि सही रास्ता हमिसा सही ही रहता है यदि आप गलत तरीके से कोई काम करते हैं वो गलत रहा पर चल देते हैं तो वह आपके जीवन में समस्या को और भी जादा बढ़ा कर देती हैं और आप फिर से तुबारा उस रास्ते पर नहीं आ सकते हैं जो सही होता है यदि आपके जीवन में समस्या होती हैं तो उन समस्या से लड़े और अपने आत्मवल को मजबूत करें और उस आत्मवल को इतना मजबूत करें कि आपके समस्या चोटी बढ़ जाएं और उन समस्या को दूर कर दें यदि आपके जीवन में में समस्याइ जादा हो रही हैं और आप उन्हें नहीं निभा पा रहे हैं तो अपनी फैमली को एक साथ लेकर उन समस्या से लड़ना सिखें अपनी सहस्ता को बनाई रखें छम्ता को और भी जादा बड़ा गर लें और उस समय को और भी जादा बैटर बनाने की कोशिश करें क्योंकि छोटी-छोटी चीजों में खुशियां डूनना हर किसी को आता है यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में खुशियां आएं तो उसके लिए जरूरी है कि आप छोटी-छोटी चीजों को अपने परिवार के साथ अपने मन में इन चीजों को और भी जादा जगा बना दीजिए क्योंकि यदि आप छुटी छुटी चीजों में खुशियां ढूनते हैं तो उससे बहुत बड़ी खुशियां मिलती हैं और उस पल को भूल जाएंगे जो पल आपकी जीवन में बहुत जादा खराब रहा होगा यदि आप सही रास्ते पे चल कर अपनी कारे को करते हैं तो आपको सफलता मिले के पूरे चार्च होते हैं और यदि आप गलत रास्ते को चुन कर उसी कारे की करने की कोशिश कर रही हैं तो वह कारे तो कंप्लिक नहीं होगा बलकि आपने जो गलत रास्ता चुना है उस गलत रास्ते से सही रास्ते पराने पर आपकी पूरी जिन्दिगी ही निकल जाएगी क्योंकि इच्जत गवाने में टाइम नहीं लगता है लेकिन इच्जत कमाने में समय लग जाता है यदि आप चाहते हैं कि आपकी इचट ऐसी ही बनी रहे और आपकी इचट हमेशा बढ़ती रहे तो उसके लिए जरूरी है कि सही रास्ते पर चलकर ही अपनी कारे को करें ताकि आपकी इचट हमेशा ऐसी ही रहे तो ये है जीवन का सबसे अन्मोल उपाए यदि आप अपनी जीवन में सफलता को पाहना चाहते हैं तो सही रास्ता ही चुने मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूले